जब मेरा टेंथ का रिजल्ट आया तो 15 दिन पहले मैं खेती पे रहती थी। तो हमारा फर्स्ट टाइम ही खेती में मतलब दो सीजन का खेती करते हैं ना धान का, उस टाइम फर्स्ट टाइम हमारा किए थे क्योंकि हमको बहुत दिक्कत हो रही थी पैसे के बारे में। भैया बोले दो टाइम क्या करेंगे, सीजन में दो सीजन करेंगे तो हमको थोड़ा पैसा का प्रॉब्लम हमको कम होगा, हमको थोड़ा मुनाफा ज़्यादा होगा, ये सोच के हम किए थे। वो लास्ट मोमेंट में सब कुछ ख़त्म हो गया, पानी फिर गया सब कुछ। जब काट के रख लिए थे लास्ट में जब घर घर को लाने के टाइम में वो बहुत ज़्यादा बारिश हो गया, कंटिन्यू चार पाँच दिन बारिश हुआ, धान के ऊपर से मतलब दस फीट का पानी से ऐसे चलने लगा। चार पाँच दिन के बाद थोड़ा थोड़ा कम हुआ, मिनिमम एक फीट तक पानी रहा धान के खेती में। जो पानी को टच करा था वो धान, उसके अंदर से छोटा छोटा सीड्स मतलब सीड्स के अंदर छोटा छोटा पौधा निकल रहे थे। वो सारे पैसा हम इन्वेस्ट कर लेते, हमारे पास और पैसा नहीं था, हम लोन में डूबे हुए थे। हम यही सोच रहे थे मतलब वो अच्छे से हुआ था, हम सोच रहे थे इस बार बहुत ज़्यादा मुनाफा होगा तो सब कुछ सॉल्व हो जाएगा इस साल, ऐसे हो जाएगा तो नेक्स्ट ईयर को हम ऐसे ही दो दो सीजन में धान का खेती करेंगे। लास्ट टाइम ऐसे हो गया, बारिश हुआ और लोग लेके सडन आके कुछ काम करने के लिए उठाने के लिए हमारे पास और पैसा नहीं था। आ, पापा बोले चलो हम ही खुद ही करते हैं आ, क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं है। हम क्या करते थे, वो इतना ज़्यादा धान काट काट के ऐसे रख रख के गए थे, हमको पलटाना था वो, क्योंकि धूप ऊपर से लगेगा तो वो थोड़ा वेस्ट कम होगा। हम जिसको पकड़ते थे हर पौधे के नीचे से सांप होता था, पता नहीं इतने सारे सांप किधर से आए। हमको डर लग रहा था, लेकिन भगवान का आशीर्वाद है किसी को काटा नहीं, लेकिन हम डर डर के काम कर रहे थे। वो दिन तो गया, उसी दौरान क्या हुआ, मेरा रिजल्ट आ गया। रिजल्ट आने के बाद भैया भैया पापा ऐसे घर को आते थे जाते थे, लेकिन मैं परमानेंट उधर ही रहती थी। मेरे पापा धान की वो पत्ते से एक छोटा सा घर जैसा बनाए थे उधर, पापा भैया और मैं तीनों उधर रहते थे। बैठने की हाइट में था वो घर, बस एडजस्ट करके तीनों लोग उधर ही सोते थे। बीस साल पहले तो इतना मतलब डेंजर नहीं था, अभी तो बहुत मतलब दिन में भी डर है, रात को तो छोड़ दीजिए, इस टाइम में कोई सेफ्टी नहीं है। उस टाइम में इतना डर नहीं था लोगों को, हम ऐसे आराम से रह रहे थे। एक दिन ही क्या हुआ, रिजल्ट ऐसे आ गया, भैया बोले तुम्हारे फ्रेंड का सबका नाम लिए, वो उसका सेकंड डिवीजन, उसका फर्स्ट डिवीजन, वो फेल हो गया, ऐसे सबके बारे में बोल रहे थे। मुझे बहुत मतलब दुख हो रहा था क्योंकि मेरे रिजल्ट नहीं देखे थे। तब वो चालीस रुपये पचास रुपये लेते थे, इंटरनेट का ज़माना था। रिजल्ट आने के बाद पंद्रह दिन बीस दिन के बाद स्कूल में मतलब पेपर में आता था रिजल्ट।
वो हमारे भैया बोले, पापा बोले फालतू में क्यों पैसा खर्चा करेंगे, वैसे तो रिजल्ट आ जाएगा, बस दस पंद्रह दिन वेट करना है, पैसा नहीं खर्चा करेंगे। ऐसे में मतलब मूड अप मेरा हो गया था। मैं ऐसे चुपचाप उधर काम करती थी। ऐसे पाँच छः दिन के बाद भैया घर को आए। आने के बाद वो दस रुपया पंद्रह रुपया देके, तब तो सब लोग को रिजल्ट देख चुके थे, पैसे बोल के उनको रिक्वेस्ट करके कम पैसा दे के रिजल्ट देख के गए। जाके बोले तुम्हारा सेकंड डिवीजन हुआ है। मुझे थोड़ा खुशी लगा क्योंकि वो जो बड़े घर के बच्चे थे, जो लोग बस पढ़ाई ही करते थे, दिन में तीन टाइम ट्यूशन जाते थे, काम में उनको कोई प्रेशर नहीं था, काम कुछ नहीं करते थे, पैसे के लिए खाना पीना पहनना कपड़ा कोई भी उनको टेंशन नहीं था। वो बड़े घर के बच्चे थे, वो उन लोगों का भी सेकंड क्लास हुआ था। और मुझे पढ़ाई करने के लिए टाइम नहीं मिलता था, काम करना पड़ता था, बाउंड होता था काम करना, पढ़ाई मतलब देखना पड़ता था लेकिन काम भी करना पड़ता था और टेंशन तो भरपूर ही मिलता था। आ, मैं सोची चलो ठीक है, सब लोग का ऐसा ही हुआ तो मुझे हुआ तो चलो ठीक है, आगे देखते हैं, कॉलेज में तो कुछ करेंगे शायद। मेरी ज़िंदगी का बचपन का जो सपना था ना, मतलब पढ़ाई करके कुछ बनना है, कुछ करना है। लेकिन उसके बाद ऐसे ही करके ग्रेजुएशन की, उसके बाद कंप्यूटर का कोर्स किया, लेकिन जो सपना था वो वैसे ही वैसे ही रह गया, कुछ नहीं कर पाई ज़िंदगी में। वो सेकंड क्लास में क्या होगा, कुछ नहीं कर सकती। लेकिन वो रास्ता जो दिखाना है ना, वो दिखाने के लिए कोई नहीं था, ना तो हमारे पास पैसा था कुछ इन्वेस्ट करके मतलब चलो देखते हैं इधर से क्या होता है, ये पढ़ाई करके क्या होता है। ऐसे रिस्क लेना हमारे लिए पॉसिबल नहीं था क्योंकि हमारे पास में पैसा नहीं था। आज तक मतलब स्ट्रगल ही कर रहे हैं। जो सपना था अपने पैर पर खड़े होने के लिए, कुछ भी हो, मैं सोचती थी कुछ भी काम छोटा हो बड़ा हो, कुछ भी काम हो, पढ़ाई करके हो ना करके हो, मुझे कोई मतलब नहीं था, बस लीगली तरीका से मुझे कुछ पैसा कमाना चाहिए था। मतलब मैं सोच सोच रही थी कि कुछ लीगली में पैसा कुछ कमाऊंगी, लेकिन वो पैसा तो कमा नहीं पाई। आज तक वही सपना मेरा सपना ही रह गया। लेकिन वो जो आस है ना, जो ड्रीम है अपने पैर पर खड़ी होने की, वो सपना तो नहीं जा रहा है, वो अभी भी है। ये बात अलग है, हम पूरा नहीं कर पा रहे।